हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनुजा और आपका स्वागत करती हूं एक बहुत ही यूनिक, बहुत ही अद्भुत प्रोग्राम में जिसका नाम है ज़ायरोपैथी हेल्पिंग ह्यूमैनिटी। दोस्तों, हर औरत का एक सपना होता है और वो सपना होता है माँ बनने का। ये एक बहुत ही खूबसूरत एहसास होता है और इसके लिए ना जाने क्या-क्या करना पड़ता है। लेकिन क्या इसमें हम उनकी कोई मदद कर सकते हैं? उनकी प्रिपरेशंस में क्या ज़ायरोपैथी उनको गाइड कर सकती है, उनकी मदद कर सकती है?
Zyropathy वो विज्ञान जो फूड सप्लीमेंट्स के जरिए स्वस्थ जीवन प्रदान कर सकता है और मानव जीवन से जुड़े इस विज्ञान के जनक हैं नरेश जी और उनकी सहयोगी कामायनी, जो पिछले कई सालों से इस थेरेपी पर शोध कर रहे थे, जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स और डिजीजेस के नियंत्रण और रोकथाम में काम आ सके। इनके अथक प्रयास और एक्सपेरिमेंट से इन्हें एक सिद्धांत मिला जिसे व्यवहारिक जीवन में ज़ायरोपैथी कहा गया, जिसका मतलब है एक ऐसी थेरेपी जो इंसानों की ओवरऑल वेल बीइंग के लिए है। इसके एक्सपर्ट्स कामायनी और नरेश जी लगातार कई सालों से ज़ायरोपैथी के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स दूर कर रहे हैं और स्वास्थ्य के क्षेत्र में अपनी सेवाएं दे रहे हैं।
दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं गर्भधारण के बारे में कि गर्भधारण करने से पहले क्या-क्या तैयारियां कर लेनी चाहिए और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है इससे रिलेटेड तो बिना देर करे बस फ़ोन उठाएं और इन कॉन्टैक्ट नंबर्स पे संपर्क करें। नरेश जी अपनी पूरी टीम के साथ आपकी मदद ज़रूर करेंगे। नरेश जी, जैसा कि मैंने अभी अपने व्यूअर्स से भी बात की, आज हम बात करेंगे गर्भधारण के बारे में। सबसे पहले आप हमें ये बताएं कि कंसीव करने के लिए क्या-क्या प्रिपरेशंस करनी पड़ती हैं?
अनुजा जी, मुख्य रूप से गर्भ धारण करने के पहले शारीरिक रूप से स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
फिजिकली हस्बैंड एंड वाइफ दोनों स्वस्थ होने चाहिए। उसके बाद जो ज़्यादा ज़रूरी है वो है मानसिक हेल्थ, मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए।
जी।
इमोशनली, केमिकली, हर तरीके से शरीर पूरी तरह स्वस्थ होना चाहिए हस्बैंड और वाइफ दोनों का, जिससे कि जो गर्भ धारण हो वो बहुत अच्छा हो और अच्छे बच्चे का जन्म हो सके।
जी, जी।
जी।
तो आ, किस तरह की महिलाएं हैं जो गर्भधारण नहीं कर पाती हैं?
अनुजा जी, जो जिन महिलाओं का किसी कारण से यूट्रस निकल चुका है या उनका मेनोपॉज हो चुका है या पहले से ही उनको पीरियड्स नहीं हुए हैं, ऐसी महिलाओं में गर्भ धारण होने की पॉसिबिलिटी बिल्कुल नहीं है।
जी।
लेकिन आपको एक वाकया बताऊंगा कि एक lady I and she was thirty seven and she told me कि उन्हें कभी भी ज़िंदगी में पीरियड्स नहीं हुए, but she conceived and delivered a child.
ज़िंदगी में पीरियड्स नहीं हुए।
उनको कभी नहीं हुए, ना तो कंसीव करने के पहले हुए और ना ही कंसीव करने के बाद हुए, मतलब डिलीवरी के बाद हुए। उनको कभी पीरियड्स नहीं हुए, but she conceived. This was a freak case जो मैंने सुना उनके मुंह से ही। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन ऐसी जो कंडीशंस बताई उनमें गर्भधारण करने की संभावना नहीं है।
नरेश जी, अगर कोई महिला गर्भधारण नहीं कर पा रही है और उसके पास कोई विकल्प भी नहीं है, कोई ऑप्शंस भी नहीं है कंसीव करने के लिए, तो Zyropathy उसमें कैसे उनकी मदद कर सकती है?
अनुजा जी, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि कई बार सभी ऑर्गन सही होते हुए भी हर चीज़ एकदम परफेक्ट होती है, फिर भी कुछ महिलाएं गर्भ नहीं धारण कर पाती। उनका एग्जैक्ट कारण तो किसी को भी नहीं पता चलता, because जितने भी टेस्ट हैं सब कुछ नॉर्मल होते हैं, फिर भी गर्भ धारण ना कर पाने वाली महिलाओं में भी जब हमने ये फूड सप्लीमेंट के कॉम्बिनेशन दिए तो हमें काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आए। लगभग 30 टू 40% फीमेल्स ने सप्लीमेंट्स खाने के बाद कंसीव किया। ये वैसे केसेस हैं की बात कर रहा हूँ मैं जहाँ नॉर्म सब कुछ नॉर्मल था लेकिन Conceiving नहीं हो पा रही।
जी।
तो ये सप्लीमेंट्स एक शरीर के अंदर एक नेचुरल एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं और जिसमें ये चीज़ संभव हो पाती है।
नरेश जी, मुझे बताइए कि अगर कोई महिला किसी गंभीर समस्या से ग्रसित है and the situation is very critical, उसमें भी क्या Zyropathy उनकी मदद कर सकती है?
अनुजा जी, आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है। एक्चुअली ये जब आपने सवाल पूछा तो मेरे दिमाग में एक केस आया जहाँ एक लेडी थी, उनको पाँच साल शादी के हो चुके थे और इस दौरान उनकी एचएसजी के दौरान पता चला कि उनकी फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक है।
जी। अच्छा।
तो डॉक्टरों ने सर्जरी किया और उनकी एक ट्यूब डैमेज हो गई।
ओह।
एक ट्यूब तो खुल गई लेकिन एक ट्यूब डैमेज हो गई।
ओके।
तो she was on single tube और उनके हस्बैंड इस दौरान कहीं बाहर चले गए फॉरेन कंट्री में, और जब वो लौट के आए तो दोबारा पता चला कि उनकी जो इस एक ट्यूब बची हुई थी वो भी ब्लॉक हो चुकी है। ऑप्शन सिर्फ उनके पास सर्जरी करवाने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था।
तो एक डैमेज हो गई थी और एक ब्लॉक हो गई थी।
एक डैमेज हो चुकी थी जिसमें कुछ रिपेयर नहीं हो सकता था और दूसरी ट्यूब उनके हस्बैंड के वापस आने तक वो भी ब्लॉक हो चुकी थी।
जी। फिर से ब्लॉक हो गई थी।
जी। तो सर्जरी के अलावा और कोई ऑप्शन उन्हें दिख नहीं रहा था और वो इस बार डरे हुए थे और सर्जरी नहीं करवाना चाहते थे। तो उनको किसी ने Zyropathy के बारे में बताया, वो हमसे आके मिले और हमने उन्हें कॉम्बिनेशन दिए सप्लीमेंट्स के, जिनको खा के उनकी ट्यूब खुल गई और जिस कारण से वो गर्भवती हो सकी।
Within three months she was she conceived and she was carrying a child. और बाद में उन्होंने बहुत ही अच्छा एक बेबी बॉय डिलीवर किया।
That's that's amazing. I mean it's very surprising also. Naresh ji, आप ही की एक पेशेंट से हमारी मुलाकात हुई और हमें उनके एक्सपीरियंसेस जानने का मौका मिला। मैं बात कर रही हूँ गुंजा जी की और uh, मैं चाहूँगी कि वो कितनी खुश हैं Zyropathy को आजमा कर और आप भी जानें कि उनका क्या एक्सपीरियंस है।
मेरा नाम गुंजा वर्मा है। मुझे कुछ प्रॉब्लम था डिलीवरी के पहले। मैंने बहुत जगह से ट्रीटमेंट किया, लेकिन मुझे कोई फ़र्क नहीं हुआ। फिर मेरी एक फ्रेंड ने मुझे नरेश जी के बारे में बताया। मैंने वहाँ से सप्लीमेंट लेना स्टार्ट किया और नाइन्थ मंथ तक मैंने लिया। फिर मुझे एक नॉर्मल सा डिलीवरी हुआ, एक क्यूट सी बेबी हुई और बहुत हेल्दी है, एक्टिव भी है। अभी मुझे सर्वाइकल की प्रॉब्लम हो गई है, बैक पेन स्टार्ट हो गया है। मुझे विश्वास है कि मैं ये सप्लीमेंट लेके ठीक हो जाऊंगी और बहुत जल्दी। Thank you Naresh ji.
दोस्तों, अगर आपके मन में भी गर्भधारण को लेकर कोई भी सवाल है, कोई भी समस्या है जिससे आप जूझ रहे हैं, तो बिना देर करे, बिना संकोच करे बस फ़ोन उठाएं और नरेश जी से कांटेक्ट करें। कांटेक्ट डिटेल्स आपके टीवी स्क्रीन पर ऑलरेडी मौजूद हैं। बिना देर करे बस नरेश जी को फटाफट कांटेक्ट करें। नरेश जी, अ, मेरे को ये बताएं कि Zyropathy का ट्रीटमेंट जब हम देते हैं, आ, उसके साथ आप कोई पर्टिकुलर diet या पर्टिकुलर exercise भी है जो रेकमेंड करते हैं फॉर दिस पर्टिकुलर केस?
इस तरीके के केसेस में नॉर्मली जैसे कि मैंने आपको बताया कि शारीरिक रूप से स्वस्थ रहना भी ज़रूरी है, तो स्वाभाविक है कि एक पौष्टिक आहार, एक अच्छी स्वस्थ diet लेना ज़रूरी है और diet के साथ-साथ एक अच्छी दिनचर्या भी जीना ज़रूरी है।
जी जी। Naresh ji, I know I am asking a vague question but still you know I want to know for my viewers कि Zyropathy के माध्यम से कितने परसेंट चांसेस हैं कंसीव होने के?
अनुजा जी, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जहां कोई कारण नहीं हो मिलता है। जहां कारण है तो कारण निवारण करके उसको कंसीव करवाना बहुत सरल सा है, लेकिन बहुत से केस ऐसे होते हैं जो बिना किसी कारण के कंसीव नहीं कर पाती लेडीज़।
करेक्ट, करेक्ट। जी।
ऐसे केसेस में भी आज हमारे पास लगभग 60 टू 70% रिजल्ट्स है। तो हमें ये पूरी उम्मीद रहती है हर केस में कि ये Conceiving हो जाएगी, क्योंकि नॉर्मल तरीके से, नेचुरल तरीके से हम उनको कुछ प्रोसीजर्स भी समझाते हैं और कुछ सप्लीमेंट्स रिकमेंड करते हैं।
अच्छा। जी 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 नरेश जी, बिल्कुल मैं कह सकती हूँ और मैं कहना भी चाहती हूँ, and it's always good to be positive and optimistic, but all thanks to you, all thanks to your team that आपने Zyropathy के माध्यम से सब लोगों की, सोसाइटी की, सबकी इतनी मदद की है और आगे भी करते रहेंगे।
जी ji ji
एंड हमारे व्यूअर्स ये प्रोग्राम देखकर आई थिंक और ज़्यादा मोटिवेटेड फील करेंगे।
जी जी thank you Anuja.
Thank you so much.
दोस्तों, अगर आपके मन में गर्भधारण या किसी भी अन्य हेल्थ प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है या कोई भी समस्या है जिससे आप या आपका नज़दीकी जूझ रहा है, तो बस बिना देर करे नरेश जी से संपर्क करें इस पते पर।
Zyro health care private limited, flat number zero two, Samta apartment, Mahavir enclave, Palam area, New Delhi one one zero zero four five. हमारे नंबर्स हैं zero nine three one three seven four one eight seven zero और zero nine three one zero seven four one eight seven one. हमारी ईमेल आईडी है Kamayni Naresh at Yahoo dot com. आप लॉग ऑन भी कर सकते हैं W W W dot Zyropathy dot com.
दोस्तों, अब मैं आपसे अलविदा कहूंगी क्योंकि समय पूरा हो गया है, लेकिन हम फिर मिलेंगे ज़ायरोपैथी हेल्पिंग ह्यूमैनिटी के अगले एपिसोड में। हमसे जुड़े रहिए, टच में रहिए, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।